Welcome to Rashmi's kitchen. आज हम बनाएँगे muli ke parathe. इसके लिए हमें जो जो सामग्री चाहिए वो है वन CUP radish. Radish को मैंने ग्रेट किया है। ग्रेट करने के बाद उसका वाटर रिमूव करके फिर मेजर किया है। घी पराठे पे लगाने के लिए आप ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। Six grated green chilli, half teaspoon red chilli powder. Red chilli powder आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। Half teaspoon coriander powder, salt to taste, half teaspoon garam masala, half teaspoon amchur powder, coriander leaves one fourth cup chopped. हम डो बनाएँगे। Two cup wheat flour, half teaspoon salt. Dough बनाने के लिए हमें चाहिए मिल्क या वाटर एज NEEDED. मिल्क से अगर आप डो बनाते हैं तो ज़्यादा सॉफ्ट पराठे बनते हैं। One tablespoon oil dough के लिए। आटे में हाफ टी स्पून SALT डालेंगे। हमें सॉफ्ट डो बनाना है जो थोड़ा सा स्टिकी हो। हम वन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे और टू थ्री मिनट्स नीड करेंगे डो को। डो बन चुका है, हम इसे ट्वेंटी मिनट्स के लिए साइड में रख देंगे। मीनवाइल हम स्टफिंग तैयार करेंगे। हम स्टफिंग तैयार करेंगे। हम ग्रीन चिली को भी ग्रेटर में ग्रेट कर लेंगे जिससे कि फाइन पेस्ट हो जाए। हम mooli को भी ग्रेट कर लेंगे। इसमें ग्रेटर और चॉपर दोनों हैं, इसलिए वो काफ़ी फाइन पेस्ट बन जाता है, तो उससे पराठे अच्छे बनते हैं। हमने mooli को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें से वाटर ड्रेन करेंगे। हम mooli में से पानी ड्रेन करेंगे। आप हाथ से भी पानी ड्रेन कर सकते हैं। ये देखिए, इतना पानी निकला है mooli में से। आप इससे डो भी बना सकते हैं। mooli में से पानी निकलने के बाद mooli एकदम ड्राई हो गई है। हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। ग्रीन चिली डालेंगे, Red chilli powder डालेंगे, garam masala भी डाल देंगे, AMCHOOR POWDER डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, मिक्स करेंगे, कोरिएंडर लीव्स डालेंगे और मिक्स करेंगे। स्टफिंग बन चुकी है, हम पराठे बनाएंगे। आटे को रेस्ट होते हुए 20 मिनट्स हो चुके हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट हो चुका है। आटे के बॉल बनाएंगे और थोड़ा सा व्हीट फ्लावर भी हम इसमें डस्ट कर देंगे जिससे कि हाथ में स्टिक ना हो। हमें एक पराठे के लिए जितनी स्टफिंग चाहिए उतना ही हम लेंगे और उसमें SALT मिलाएंगे। अगर हम सारी स्टफिंग में SALT मिला देंगे तो फिर से mooli में पानी रिलीज होने लगेगा। अब हम इस बॉल में स्टफिंग को पुश करेंगे। स्टफिंग आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा फील कर सकते हैं। एडिशनल डो को हम पिंच आउट कर देंगे। हम बॉल बनाएंगे और थोड़ा सा व्हीट फ्लावर डस्ट करेंगे। अब हम पराठे को रोल करेंगे। आप अपनी पसंद से मोटा या पतला जैसा चाहे आप paratha रोल कर सकते हैं। तवा हल्का गर्म हो चुका है, हम इस पे paratha डालेंगे। हम पराठे को फ्लिप करेंगे, घी लगाएंगे दोनों साइड। क्रिस्पी होने तक हम पराठे को दोनों साइड से अच्छे से सेकेंगे। ये सेकंड paratha है जो मैं ऑयल से बना रही हूँ। मूली का पराठा बनकर तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें।